तो नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, आप सभी का फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों, triple c दिसंबर 2019 का रिजल्ट कब आएगा? क्योंकि फाइनली triple c दिसंबर 2019 के फाइनली सभी एग्जाम हो चुके हैं, ठीक है। तो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं मालूम होगा कि रिजल्ट कितने दिन के बाद आता है, रिजल्ट कब डिक्लेयर होता है, क्या प्रोसेस है और कितने दिन के बाद डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे, तो आपको वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, ठीक है। मैं आप लोगों को पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं हम triple c दिसंबर के रिजल्ट कब आएगा। जो ट्रिपल सी का रूल्स है, यानी कि जो ऑर्गेनाइजेशन, जो संस्था ट्रिपल सी कोर्स कराती है, उसका नाम है nielit, ठीक है। जो nielit का रूल्स है वो है कि एक महीने के अंदर आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाता है, ऑफिशियल जो रूल्स है। मे बी दो चार दिन आगे पीछे भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन एग्जैक्टली नहीं कहा जा सकता, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि एक दो दिन पहले भी रिजल्ट आ जाता है और एक दो दिन बाद में भी आता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं, जैसे भी रिजल्ट आता है मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन कर दूंगा। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा, जब रिजल्ट आएगा तो मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, ठीक है। जो ट्रिपल सी का रूल्स है वो एक महीने के अंदर आप लोगों का रिजल्ट आ जाता है, ठीक है। जैसे भी कोई ऑफिशियल सूचना आती है, कोई भी नोटिस आती है, मैं आप लोगों को सबसे पहले इन्फॉर्मेशन कर दूंगा। अगर आप कुछ पूछना चाह रहे हैं ट्रिपल सी से रिलेटेड तो बेशक आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस यही जानकारी देना था, क्योंकि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनको नहीं मालूम होगा कि रिजल्ट कितने दिन के बाद आता है और कैसे डिक्लेयर किया जाता है। तो ठीक है, मैंने बता दिया एक महीने के बाद आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। एक दो दिन की बात इधर उधर नहीं हो सकती, ठीक है, आगे पीछे हो सकता है एक दो दिन। और हाँ, जैसे भी रिजल्ट आता मैं एक रिजल्ट डाउनलोड करके आप लोगों को दिखा दूंगा कि कैसे रिजल्ट डाउनलोड करना होता है, क्या प्रोसेस है, पूरी उसी वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। ओके, मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।